पार्टी का पटका पैना करके विदीवत उनको पार्टी में शामिल करें, मैं अग्रह करूंगा माने जगत प्रकाश नेड़ा जी से और श्री थावर्चन जी से जामिठ नग्रो पार्टी कॉझे बुला की विर्टी कलेशी क्मिल के लिल, सुझे बनी लोसे बन्को बस्सेश का प्रिदा का भार्टी में लिपय करेंगा एंगि नींडा से भी है दो खंबाके स्वक्राशन ऑग्रेश जींड़One प्राइब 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 प्राइ बुपेंदर जी ने आपको बताया, Y.S. Chaudhry जी, Ramesh जी, Venkatesh जी और मोहन जी एक लंबे समय से इनके मन में विचार आ रहा था कि आदरणीय प्रदान मंत्री जी के नेतरतु में जिस तरीके से तेश आगे गया है under the dynamic leadership of the Prime Minister Shri Narendra Modi ji and the organizational skills of Amrish Shah ji which has made the party grow in leaps and bounds इन दोनों बातों से प्रभावित होकर और आंदर प्रदेश के विकास के लिए positive note पर आप भारतिय जमता पार्टी में शामिल होना जाते हैं आज सुब इनकी बैठक Y.S. Chaudhry ji के नेतरतु में हुई जिसमें इनों ने एक प्रस्ताओ हमारे राश्च्रिय अध्यक्षे अमित भाई शाह जी को यह कहते हुई दिया कि हम प्रस्तावित करते हैं कि हम अपनी पार्टी के चार सदस्य आपके साथ भारतिय जिंता पार्टी में विलेह करना सब्सक्राइब कि अरेनी दिपस्ट वर मैं और थावर चन्जी उस पत्र के साथ भारत के ऊपराष्ट्रापती और हमाहरी राज्यसभाः के की चेर्मेन शी वनकी और नाइडू जी के पास गए और में वह पत्र इनका भी प्रस्ताओ और इसके साथ साथ हमारी स्विकृति का प्रस्ताओं ये दोनों प्रस्ताओं मानिया वो प्राश्ट परती जी को दिया है और वो उस पर कारवाई करेंगे भारतिय जनता पार्टी का तिल्गु देशन पार्टी राज्य सभाक्री का विले इसको स्विकृति भारतिय जनता पार्टी ने दी इंक्लूसिवनेस, सब्धास अर्संफ था विश्वास लेते हुए हम आगे बढ़ेंगे और मुझा पूरा भरोसा है कि और शाहरों Did श्यमिनहीन के अनुझ जफ्टत करने से स्हवत सुफम प्रणंव होगी और पूरी ताकत के साथ हम इनका समर्थन करते हुए इस अवसर पर टीनों हमारे जो साथी सांसदियां उपस्तित हैं और एक इनके साथी अभी पैर में चोट लगने के करण यहां पर उपस्तित नहीं है लेकिन उनका समर्थन पत्र है तो मैं वाइस चौदरी जी से काऊंगा वो भी अपने दोशक्त का है Good evening dear friends, as you are all aware, the mood of the nation which has very clearly shown in the recent elections, so after that we all have decided that we should join in building this great nation, that's one of the reasons. Particularly for me, I also have got an experience having worked for three and a half years as MOS with the Honorable Prime Minister as the leader of the cabinet. So, this decision was taken mainly to join in building the nation and particularly for the state of Andhra Pradesh, because for various reasons we have definitely suffered. So, thereby we want to emphasize all the issues raised in AP Reorganization Act to be implemented as early as possible and this is the best platform what we thought to work with cooperation and coordination rather than confrontation and competition. That's it. Thank you. Thank you very much. Pura dunga.